आज हम कन्नड़ के रॉकिंग स्टार के बारे में बात करेंगे, जिनसे बॉलीवुड इंडस्ट्री के मिस्टर परफेक्शनिस्ट कहे जाने वाले सुपरस्टार आमिर खान ने माफ़ी मांगी थी, जिनके पिता बस ड्राइवर थे और बेटा उस समय फिल्मों में सुपरस्टार था, जिसकी एक फिल्म ऐसी आई जिसने उसे रातों रात सुपरस्टार बना दिया, जिन्हें बच्चा बच्चा रॉकी भाई कहकर बुलाता है। जी हां, अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं KGF film के रॉकी भाई यानी Yash की। KGF film में Yash की एक्टिंग तो अच्छी है ही, इसके साथ साथ वह इस फिल्म में एक अलग ही लुक में दिखाई दिए और आज करोड़ों लोग उनके इस लुक और पर्सनैलिटी दोनों के दीवाने हैं। तो चलिए जानते हैं उनके जीवन से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें। Yash का जन्म 8 जनवरी 1986 को कर्नाटक भारत में एक मिडिल क्लास परिवार में हुआ था। Yash का असली नाम नवीन कुमार गौड़ा है, लेकिन उन्हें बचपन से ही Yash नाम से ही जाना जाता है, जो कि उनका निकनेम है। इनके पिता Arun Kumar ji Karnataka state road transport corporation में बंगलोर में BMTC transport service में बस ड्राइवर हैं और इनकी मां पुष्पालता एक गृहिणी हैं। इसके अलावा Yash की एक छोटी बहन भी है जिसका नाम नंदिनी गौड़ा है। Yash ने अपने बचपन के कुछ साल अपने गांव में ही बिताए। उसके बाद वे और उनकी फैमिली मैसूर शिफ्ट हो गई थी। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा महाजन हाई स्कूल मैसूर से पूरी की है। स्कूल की पढ़ाई के बाद Yash को आगे की पढ़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं थी। Yash को बचपन से ही एक्टिंग का बहुत शौक था। उन्होंने बचपन में अपने स्कूल के एक इवेंट में स्टेज पर एक्टिंग की थी, जिसे उनके शिक्षक और छात्रों ने काफ़ी पसंद किया था। इससे वह काफ़ी मोटिवेट हुए और यहीं से उन्होंने लगातार एक्टिंग करना जारी रखा। 10th की पढ़ाई पूरी करने के बाद Yash ने अपने पिताजी से आगे की पढ़ाई करने से इनकार कर दिया था। उन्होंने 12वीं क्लास तक डिसाइड कर लिया था कि वह आगे चलकर एक फिल्म स्टार बनेंगे। उन्होंने एक्टर बनने के लिए अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी थी। Yash के पिता को उनकी पढ़ाई के बजाय एक्टिंग को बढ़ावा देना बिल्कुल पसंद नहीं था। जब Yash ने अपने पिता से पढ़ाई छोड़ के बेंगलोर जाने की बात कही तो उनके घर वाले बहुत गुस्सा हुए और उनको बहुत डांट भी लगाई। उनके पिता ने यह साफ साफ कह दिया कि अगर वह पढ़ाई छोड़कर बंगलोर जाता है तो वापस कभी घर न लौटे। फिर भी Yash अपना घर छोड़कर फिल्मों में करियर बनाने बंगलोर चले गए। Yash जब घर छोड़कर बेंगलोर आए तो उनके पास सिर्फ 300 रुपये थे और वह बेंगलोर में किसी को भी नहीं जानते थे। वह कई बार भूखे रहकर काम के लिए थिएटरों के चक्कर लगाया करते थे। Yash को बेंगलुरु में थिएटर ग्रुप का हिस्सा बनने के लिए काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी। वह थिएटर के अपने शुरुआती दिनों में एक बैकग्राउंड एक्टर थे। Yash को एक फिल्म के लिए असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में सिलेक्ट भी किया गया था। इस फिल्म की शूटिंग शुरू हुई थी लेकिन बाद में बंद हो गई।
Yash को तब पैसों की किल्लत का सामना करना पड़ा। फिल्म बंद होने के बाद Yash की आर्थिक स्थिति और भी खस्ता हो गई। उनके पास उस दौरान रहने तक की जगह नहीं थी, जिसकी वजह से उन्होंने एक रात बस स्टैंड पर सोकर गुजारी। इसके बाद Yash ने कई फिल्मों और टीवी सीरियल्स के लिए ऑडिशन दिए। उन्हें तब फिल्मों में तो नहीं, लेकिन बतौर एक्टर सीरियल्स में काम करने का मौका मिला। Yash ने कई टीवी शो में काम किया, जिससे उनकी लोकप्रियता दिन पर दिन बढ़ती चली गई। Yash ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत साल 2004 में टीवी सीरियल नंदा गोकुला से की। उन्होंने अन्य कई सीरियलों में काम किया, जिसमें माले बिल्लू और प्रीति इल्दा जैसे टीवी सीरियल शामिल हैं। टीवी शो नंदा गोकुला, जो एक कन्नड़ चैनल पर प्रसारित हुआ था, उस समय Yash की मुलाकात राधिका पंडित से हुई और वह भी कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री की एक मशहूर अभिनेत्री थीं, जहां दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ गए। उसी रिलेशनशिप को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने अगस्त 2016 में गोवा में सगाई कर ली और 9 दिसंबर 2016 को विवाह के अटूट बंधन में बंध गए। इन दोनों का एक बेटा और एक बेटी है। बेटी का नाम आयरा है और बेटे का नाम आयुष है। Yash और उनकी पत्नी ने साल 2017 में Yash मार्ग फाउंडेशन शुरू किया। ये संस्था जरूरतमंद लोगों की मदद करती है। फाउंडेशन ने कोप्पाल जिले में 4 करोड़ रुपए लगाकर एक झील बनवाई है, जिससे लोगों को पीने का साफ पानी मिलता है। कुछ साल यहां काम करने के बाद साल 2007 में उन्हें एक फिल्म में काम करने का मौका मिला, जिसका नाम जम्पदा हुदुगी था और इस फिल्म में उनका एक छोटा सा रोल था। इस फिल्म में मिला छोटा रोल भी उनके करियर में बहुत मायने रखता है, क्योंकि इससे उन्हें अच्छी खासी पहचान मिली। इसके बाद साल 2008 में फिल्म मोगिना मनसू से Yash ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की। इस फिल्म में अभिनेत्री राधिका पंडित Yash के साथ नजर आईं। राधिका पंडित वर्तमान समय में Yash की पत्नी हैं। पहली फिल्म की सफलता के बाद Yash ने कई फिल्में की और दक्षिण भारत के लोकप्रिय अभिनेता बनते चले गए। उनके बेहतरीन अभिनय को देखते हुए आखिरकार साल 2009 में गोकुला फिल्म में मुख्य भूमिका में काम करने का उन्हें मौका मिला। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बड़ी सुपरहिट साबित हुई और उनका नाम कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री में छा गया। गोकुला फिल्म में सफल भूमिका के बाद Yash ने साल 2013 में फिल्म गुगली में भी काम किया, जो उनके करियर की टर्निंग पॉइंट फिल्म साबित हुई। इस फिल्म को भी लोगों द्वारा काफी पसंद किया गया। इसके बाद उन्होंने mister and Mrs Ramachari film में काम किया और ये फिल्म कन्नड़ सिनेमा के बॉक्स ऑफिस की सबसे हिट और ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई। इस फिल्म ने कई सारे रिकॉर्ड तोड़े और इस मूवी के बाद Yash कन्नड़ सिनेमा के सबसे अच्छे और सबसे महंगे स्टार के रूप में जाने जाने लगे। आखिरकार वह घड़ी भी आई जब Yash की लाइफ पूरी तरह बदलने वाली थी। जी हां, हम बात कर रहे हैं KGF movie के बारे में। साल 2018 में KGF movie का चैप्टर 1 रिलीज हुआ।
इसके रिलीज होते ही ये फिल्म कन्नड़ ही नहीं बल्कि पूरे भारत में खूब चली और इस फिल्म के चलते उन्हें फैंस पूरे भारत में पहचानने लगे। इस फिल्म में एक सफल भूमिका करने के बाद Yash देखते ही देखते हाईएस्ट पेड एक्टर्स में से एक बन गए। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर करीबन 250 करोड़ का बिजनेस किया। आज के समय में भारत का बच्चा बच्चा जानता है इस फिल्म के बारे में। KGF film ने सफल भूमिका के बाद Yash ने भारतीय फिल्मों में अपनी एक अलग ही छाप छोड़ी है। इस फिल्म को बड़ी सफलता मिली और लोगों ने इसे बहुत पसंद किया। Yash के all time favourite actor Amitabh Bachchan और शाहरुख खान हैं। उन्होंने खुलासा किया था कि अमिताभ की 70 के दशक की फिल्मों को देखकर ही उन्होंने KGF में अपने कैरेक्टर की पर्सनैलिटी को तैयार किया था। Yash को कभी नहीं लगा था कि उनकी KGF film को हिंदी भाषी दर्शकों का इतना जबरदस्त रिस्पांस मिलेगा। KGF में गरुड़ा का किरदार Yash के बॉडीगार्ड राम ने निभाया है। राम 12 सालों से Yash के बॉडीगार्ड रहे हैं। उन्होंने खुद फिल्म के लिए राम को एक्टिंग सिखाई थी। अब लोगों को इंतजार है इस फिल्म के दूसरे भाग यानी KGF chapter 2 का, जो 14 अप्रैल 2022 को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाला है। Yash के जन्मदिन से एक दिन पहले KGF chapter 2 का टीजर रिलीज हुआ है, जिसने YouTube पर धमाल मचा दिया है। अब फिल्म का लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अनुमान ये लगाया जा रहा है कि ये फिल्म कई रिकॉर्ड अपने नाम कर सकती है। कमाई के मामले में यह बाहुबली को भी पछाड़ सकती है। 14 अप्रैल को बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त भिड़ंत देखने को मिलेगी। हालांकि इस क्लैश की वजह से अब आमिर खान ने KGF 2 के मेकर्स और एक्टर Yash से माफी मांगी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक आमिर खान ने अपनी लेटेस्ट इंटरव्यू में अपनी फिल्म लाल सिंह चड्ढा को 14 अप्रैल को रिलीज करने की वजह से KGF के मेकर्स और एक्टर Yash से माफी मांगी है। आमिर खान ने कहा कि हमारी फिल्म विजुअल इफेक्ट्स की वजह से रिलीज में देरी हो रही है। हमारे पास दो ऑप्शन हैं, या तो हम फिल्म को जल्दी जल्दी में रिलीज कर दें या फिर हम क्वालिटी वर्क के साथ फिल्म को रिलीज करें, और जल्दबाजी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसलिए हम दूसरे ऑप्शन के साथ आगे आए हैं। इसी वजह से हम लाल सिंह चड्ढा को उसी दिन रिलीज करने के लिए मजबूर हुए हैं जिस दिन Yash की KGF chapter 2 release हो रही है। Yash मौजूदा समय में एक फिल्म के लिए 20 से 25 करोड़ रुपए लेते हैं। इसके अलावा उनकी मुख्य कमाई ब्रांड विज्ञापन से होती है। अगर उनकी संपत्ति की बात करें तो उनकी लगभग कई करोड़ों की संपत्ति है और वह एक लग्जरी लाइफस्टाइल जीना पसंद करते हैं। Yash के पिता अरुण कुमार उनके एक्टर बनने के बाद भी कई सालों तक बस ड्राइवर का काम करते रहे। बाद में Yash के कहने पर उन्होंने ड्राइवरी का काम छोड़ दिया था। अपनी अदाकारी और बेहतरीन एक्टिंग से Yash ने काफी सारे अवार्ड्स और पुरस्कार अपने नाम किए हैं। साल 2008 में उन्हें फिल्म मोगीना मनासू के लिए कन्नड़ बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए साउथ का फिल्म फेयर अवार्ड मिला।
ड्रामा फिल्म के लिए साल 2013 में उन्हें बेस्ट एक्टर के लिए साउथ का फिल्म फेयर अवार्ड मिला। साल 2014 में फिल्म गुगली के लिए उन्हें बेस्ट एक्टर के लिए SIIMA सीमा अवार्ड से सम्मानित किया गया और बेस्ट एक्टर का साउथ फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। साल 2015 में उन्हें mister and Mrs Ramachari film के लिए best male playback singer Kannada Anant Hum और बेस्ट एक्टर के लिए साउथ फिल्म फेयर अवार्ड मिला। साल 2015 में ही उन्हें फिर परफॉर्मेंस ऑफ लीडिंग रोल के लिए कन्नड़ का आईफा उत्सवन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। साल 2016 में उन्हें फिल्म मास्टरपीस के लिए SIIMA, IIFA और साउथ फिल्म फेयर अवार्ड मिले। साल 2017 में उन्होंने फिल्म सांथू स्ट्रेट फॉरवर्ड के लिए बेस्ट एक्टर का SIIMA award अपने नाम किया। साल 2019 में उन्होंने KGF chapter 1 film में दमदार अभिनय करके style icon of South India और बेस्ट एक्टर कन्नड़ का SIIMA और साउथ फिल्म फेयर अवार्ड अपने नाम किया। अब देखने वाली बात होगी कि yash KGF chapter 2 से क्या धमाल मचाएंगे।